अवेरी वाम वेलकम टू अफ लाइब्रेरी एन इंफर्मिशन साइन्स सभी विद्धार्तियों का स्वागत है जो लाइब्री साइंस से विएलाइस, CLS, EMLS कर रहे हैं कर चुके हैं आप इसे कई सारे से स्टूडेंट हैं जो कौंप्ट इग्जाम की त्यारी कर रहे हैं तो स्टूडेंट सीडियो में हम कवर करेंवाले है स्टूडेंट सेवन को मेडिया से स्टाौष ऑफ इंसे कर अब्रमिशन साइंस हैं सर्फ इंफर्मिशन से स्टूप एफ हैं स्टूप शार्स उं इस सपाइब्रinh तो आँबोग चल रहा है इस ब्लौूग का है यह को मेडि अपनेंट आफ मास मीडिया क्या है? एकसिसिबिलिटी एन अबिलिबिलिटी, एडविटिजमेंट, पॉबिक रिलेशन, इंडियन सेनारियो, ICT, एन दे मास मीडिया, जो वेरियस अधर थींग है, इस सब भाम इसमें कवर करने हाले हैं, तो मास मीडिया, क्या होता है, मीडिया आपको पता है, क्या होता है, लाइक मीडिया रेफर्स टू थू थू मास मीडिया कम्यूनिकेशन, सच एस नीजपेपर हो गया, मैगजीन, टेलिवीजन, रेडियो, रिकॉर्डिंग, ओडियो वीजुल, जो एड्ट होते हैं, यह सब मीडिया के अंदर आते हैं, मास मीडिया के अंदर आते हैं, जो कि यहां पर वाइटल रोल प्ले करते हैं, इंफर्मिशन ओफ मास कम्यूनिकेशन में, दे इंपक्ट ओफ मीडिया हैस टोटली ट्रांस्फॉर्म्ट हुमन लाइफ तो इसने लोग की जिंदिगी है उस पर बहुत असर डाला है और एक्दम से उसकी जिंदिगी है वो बदल सी गई है बाइब मास मीडिया, दे आर नोट जस्ट दे कैरियर ऑफ इंफर्मिशन और नॉलेज पर से, बट अलसों दा मीज़ बई जख यहां गॉनिकेट और मीज़ से नॉलेज सॉसाइटी से में कवर होता है और वरियोज अथर थिंग्स कोशन जो हां इसमें आएगा जो public communication होता है that have that have as their physical channel of transfer transmission a mass media television radio motion picture newspaper books music and recording it is it is these institution and organization that use print and electronic joe device होती है जिसमें produce किया जाता है content of the audience when mass media become the channel for mass communication there have been a characteristic like you have a complex technology become involved in a complex technology involved होती है the velocity of process increase in order to reach a huge audience and the the amplitude to have increased because the potential to be here record ke jata hard or viewer is a powerful mass communication is a process whereby mass production messages are transmitted to a large audience होते हैं उन तक यहां पहुचाया जाता है तो mass media अपने आप एक बहुत important role play करता है जब हम यहां पर बात करते हैं information की question आएगा what does mass media what does mass mean in today's जो context है mass communication का तो mass का मतलब होता है बहुत सारा और communication मतलब होगा बहुत सारे लोगों से communicate करना और बहुत सारे लोगों से communicate आप किस तरीके से करेंगे mass media की तुरू करेंगा mass media में क्या क्या आता है radio television हो गया और भी जो इंटरनेट हो गया this also come under mass media फिर है question why is information and knowledge जो है वो generated generated के जाता है by mass media worth preservation characteristics scope and function of mass media mass media offer a current awareness service current awareness services यहां पर प्रवैड करता है example जो institutional services होती है like reporting हो गया current events हो गया activity by radio and television radio and television are faster means of communication यह faster मतलब तरीका है communication करने का than the print media because print media जो है वो हाट copy में आप तक पहुचेगी तब तक जो है soft copy में आपको आप तक information जो है पहुच जाती है जैसे कि आप के पास जो smartphone है उसके तुरू आप वेरिस जो information है जैसे कि अभी Ukraine जो वार हो रहा है Ukraine रॉस्या का आप मतलब आप फोन जैसे on करते हैं आपको इससे related notification हो गया या जहां पर भी आप किसी चैनल के माधियम से देख रहे हैं तो वहां से आपको कौन कौन से लोग जो है इनवालों मास मिडियम में मैंने इस सब के बारे में बता पॉजिटीव इंफ्लूएंस और região सिखे का दौप हलू होता है हर चीज का का दो पहलू होता है पॉजिटीव भी जो होता है नेगीटीव फिर उसके बाद लोगों को अवेर करता है, दूसरा, यह quick mean of communication है, chief mode of communication है, लोगों को बहुत सस्ते rate में आपको information मिल रहा है, उसके अलावा यहाँ पे positive impact लोगों के उपर डालता है, अगर वो information सही provide करे तो, और यह wider audience को cover करता है, without any investment, तो यहाँ पे भाई, पेपर का जो है, यहाँ पे influence, जो production जो पेपर का होता है, वो wastage कम हो जाती है, economic friendly है, environmental friendly है, उसके अलावा अगर हम negative impact की बात करें, तो negative impact भी इसके कई सारे हैं, यहाँ पे अगर negative information provide किया गया, जैसे कि ऐसी चीजों को टोर मडोड के दिखाना, जो मतलब reality में कुछ और ही है, तो उससे क्या होता है, कि society में imbalance create हो सकता है, लोग के mindset में भी मतलब वो चीज़े जो है, तो manipulation का जो one of the reason कि यहाँ पे चीज़े आती है, तो और भी चीज़े हैं, यहाँ पे mass media जो है, यहाँ पे एक important role play करता है, तो उनको एक responsibility उनके होनी चाहिए, कि they should be have, मतलब इस responsibility के अंदर ही बन के आपको कारे करने है, briefly state the positive norms of mass media, तो question positive norms से आएगा, अगर आएगा तो, फिर component of mass media, component क्या है mass media के, तो यहाँ पे print media हो गया, radio broadcasting, television, records on CD, DVD, mass motors film, तो print media आपको पता है, newspaper, magazine, periodicals, जो है, यह सारे जो चीज़े है, पोस्टर हो गया, general हो गया, leaflets हो गया, books हो गया, magazine हो गया, यह सारे क्या होते हैं, यहाँ पे print media में कवर होते हैं, उसके बाद यहाँ पे scope and coverage region यह सारी चीज़ा पढ़ लेना, question आएगा, what are the component of mass media तो उपर जो बताया हो सारे बता देना है, और अगर पुछेगा, what do, what do daily, जो edition है, of newspaper, usually carry, तो क्या-क्या इसमें carry करता है, यह भी आपको बता देना है, उसके बाद यहाँ पे, magazine, periodicals, यह सारे, तो आपको पता है, क्य question है, why do periodicals and magazine considered useful information source, तो magazine और जो periodical है, इनको useful information source क्यों माना जाता है, तो इनको important source of information इसले माना जाता है, क्योंकि इनके पास एक time frame होता है, मतलब काफी time इनको मिल जाता है, information gather करने के लिए, क्योंकि periodicals हो गया, magazine हो गया, यह रोज रोज नहीं आती है, यह सबताह में आती ह है, यह साल में आती है, तो वो yearbook हो गए, अगरो साल में आ रही है, तो इनके पास एक frame, time frame है, जिसमें यह information जो है, वो collect करके, और जादस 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 information collect करके, information जो है, यहाँ पर प्रवाइड करती है, user को, इसलिए इसको अच्छा मतलब source माना जाता है, information का, फिर radio broadcasting की ब होता है, यहाँ पर distinctly different from the print media, it provides news and the information, जो है, आपको within a fraction of time, आपको information जो है, लाइब भी चला रहे होते है, आजकल तो इसके दोरा आपको information जो है, वो मिल जाता है, characteristic and scope यही सारी चीज़े है, कि chief mean of communication है, describe why and why the radio broadcasting has been more successful via TV जो प्रोग्राम्स होते है, क्योंकि टीवी वाले में बहुत सारा यहाँ पर आपको expenditure expand करना होता है, बहुत जारा setting बनानी होती है, पर जो है यहाँ पर radio में इतना ज्यादा बनानी के जुरूतनी होती है, बिकॉस आपको कोई सामने से देख नहीं रहा होता है, तो किस situation में आप बैठे हैं, कहां पर हैं आप तो कोई नहीं ब्रीफली दा आर्केवल जो वैल्यू है अफ रेडियो ब्राड कास्टिंग का, फिर आता है टेलिविजन, वालम ता इलेक्टोनिक मीडिया उफ मास कम्यूनिकेशन, दे मोस्ट पारफूल एंद इंफिन्वेंशल मेंस आविंग इंपक्ट ऑन सोसाइटी और टेलिविजन is television. Broadcasting के द्वारि बहुत सारे जो चैनल से आजकल तो बहुत सारे चैनल है टेलिविजन परिया अपने देखने को मिलता होगा नी चैनल अलग हो गया है प्रोग्राम के चैनल अलग है, काटून चैनल, सौक्स चैनल, विरियस प्रकार के चैनल है जो कि लोगों के जो mind है उस पर बहुत influence डालता है तो यह भी एक तरह से means of communication का मात्यम है चैनल से हाँ पर केवल टीवी हो गया यह सब तो बता दिया है आप इसन को पढ़ लेना प्लीज करके recording such as CD and DVD है तो आपको बता है यह छोड़ सकते हैं फिर आता है motion film motion film क्या है motion film are an important media of popular जो entertainment होता है because of their wider जो mass appeal है and influence on the society combined with TV films constitute the most powerful media that impact every section of the audience यहर section of the audience को impact करती है in its possible way in India with all its cultural and linguistic diversity and the problems of illiteracy films are the most powerful of all all media cutting across the linguistic and the cultural जो diversity है with the universal जो emotional language है तो इसके द्वारा जो है लोगो को अपील करती है commercial जो यहां पे cinema है is all changing and romantic and fascinating जो scene से जादा यहां पे देखने को मिलता है the usual जो integration है are songs, groups, dance हो गया crime, fight, fights हो गया, melodrama हो गया, comedy यह सब जो है जादा देखाई जाती है all broadcasting and imagination the idea of filmmaker is in general is to appear to prepare a show of popular entertainment to ensure financial success and the box office hit तो जहातर उनका यह होता है यह नहीं होता है कि उनको समाज की कुछ ऐसी चीजों को दिखानी है जो कि लोगो अवेर करें लोगो अपील करें जो actually में मतलब वर्थित हो बट उनको बस सिर्फ यह होता है जो producer होते है या जो यहां पे film maker होते हैं यही काम होता है मतलब उदेशे यही होता है कि उनको ज़्यादा ज़्यादा उनसे आउटकम जनरेट करना है बाकि यह सारी जो चीज़ है इसको आप मतलब अपने लेवल पे कर लेना आप बिकॉस इस नोट वेरी इंपॉर्टेंट जितना यहां पे करना था इसको आप स्किप कर देना इसी के साथ यह हमारा लेक्चर जो है यहां पे हम समाप्त करते हैं एड़र्टीजमेंट शॉर्ट नोट में आ सकता है आप चाहे तो पढ़ लेना तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स लेक्चर में किसे अलग टॉपिक के साथ तब तक के लिए धन्यवाद